अधिष्ठाता महोदया, मैं बहुत आपका आभारी हूँ कि संसद के समक्ष भारत के राष्ट्रपति के अभिभाषण पर हमारे दल के द्वारा लॉकेट चटर्जी के द्वारा धन्यवाद प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया और श्री वीरेंद्र जी ने उसका समर्थन किया है। मैं उसके समर्थन में आपने अवसर मुझे दिया और महामहिम की जो राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है वो सरकार की नीतियों का दस्तावेज होता है, सरकार के कार्यक्रमों की रूपरेखा होती है, सरकार की उपलब्धियों का ब्यौरा होता है और सरकार के भविष्य का रोड मैप होता है। और यकीनन इस बार तो कोरोना की वैश्विक चुनौती के बाद जब पूरी दुनिया ठहराव की स्थिति में हो गया हो, पूरे विश्व में लॉकडाउन हो, ऐसी परिस्थितियों का पूरे विस्तार से हमारे सदस्यों ने, सत्ता पक्ष प्रतिपक्ष ने भी जिक्र किया कि किस तरह से बड़े से बड़े यूरोप के यूएसए, जिसको बहुत दुनिया के प्रगतिशील और बहुत समृद्धशाली देश कह रहे थे, उन देश के सामने भी उस कोरोना वैश्विक की चुनौतियां जो आईं, किस तरह से लगता था कि यूएसए, यूरोप के वो देश लाचार हैं। और जहां हम साउथ ईस्ट एशिया के देश में थे, उस साउथ ईस्ट एशिया के देश में भी जिस तरह से आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने देश में उस कोरोना के जो वैश्विक चुनौती को भारत में जिस तरह से 130 करोड़ देशवासियों को लेकर के मुकाबला किया, आज पूरी दुनिया में बात साफ हो गई है कि जो काम अमेरिका नहीं कर पाया, यूरोप नहीं कर पाया, इंग्लैंड फ्रांस नहीं कर पाया, वो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत ने करके दिखा दिया है। ये बात पूरी दुनिया के समक्ष। और ये बात इसलिए नहीं कि मैं, हमारी पार्टी सरकार में है, प्रधानमंत्री हैं तो आज मैं उनकी बात कर रहा हूं। आज उस कोरोना की चुनौतियों में जब वाकई दुनिया के सामने एक चुनौती थी, तो दुनिया का इस वुहान से निकला, डब्ल्यू एच ओ ने हमको फरवरी में आगाह किया। मैं उस विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ। डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने फरवरी से ही थर्मल स्क्रीनिंग एयरपोर्ट से लेकर के जिस तरह से 23 मार्च का जिक्र हुआ, वो सारे सिलसिलेवार हुआ। और दुनिया के उस कोरोना की चुनौती में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व का और जिस तरह से कोरोना की वैश्विक चुनौती का भारत में मुकाबला हुआ, ये तारीफ आज केवल भारत में नहीं हो रही है। जो दुनिया का सबसे बड़ा वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, और वह वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल हैं टेड्रोस एडहानॉम, उन्होंने किया है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये सम्मान जो उन्होंने किया है, और उन्होंने कहा director general of the World Health Organization name Tedros Adhanom Ghebreyesus said that India continues to take a decisive action and demonstrates its resolve to end COVID-19 pandemic. तो ये director general World Health Organization का ये भारत के बारे में कहना, ये केवल भारत के लिए रिमार्क नहीं था, ये पूरी दुनिया के निगाहों में भारत का सम्मान बढ़ाने वाला था, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को एक क्षमता प्रदान करने वाला था। और केवल वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं कहा, आईएमएफ ने भी कहा। IMF chief praises India decisive steps to deal with the pandemic. IMF chief Kristalina Georgieva has praised India for taking very decisive steps to deal with the coronavirus pandemic and its economic and its economic consequences, asked the country to do more this year to support an accelerated transformation of the economy. जो एक इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, दुनिया का एक सबसे बड़ा संगठन है आईएमएफ, उस दुनिया के संगठन ने तारीफ किया कि आज भारत में इस कोरोना के वायरस में बहुत प्रभावशाली ढंग से, सक्षम ढंग से नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व की सरकार ने निर्णय लिए हैं और उस पेंडेमिक को उन्होंने उस चुनौतियों का मुकाबला किया है। और उसके साथ-साथ इस कोरोना से जो पूरी दुनिया में एक आर्थिक जो दुष्परिणाम आ रहे थे उसके संबंध में भी और करने का उन्होंने निर्णय लिया कि आर्थिक भी गतिविधियां और आर्थिक व्यवस्था में भी हमारी जीडीपी या दुनिया के सामने हम जो आत्मनिर्भर की बात थी, मैं आऊँगा, उसकी में भी हमारी तारीफ हुई है। तो मैं समझता हूँ कि बात आज करते हैं लोग कि आप किसी एक ने कर दिया तो उसके पीछे हम पड़ गए। यूएसए ने क्या कहा? जो यूएसए जिस तरह से आप देख रहे थे डेथ, डेथ हो रही थी, जिस तरह से मरीजों की संख्या बढ़ रही थी, उन्होंने भी किया। We applauded India's role in global health, sharing millions of doses of COVID nineteen vaccine in South Asia. India's free shipments of vaccine began with Maldives, Bhutan, Bangladesh and Nepal and will extend to others the South and Central Asia Bureau of the US State Department Twitter account. USA के ट्विटर अकाउंट से भारत ने में हम कोरोना वैश्विक में अपनी सरकार अपने देश के 130 करोड़ देशवासियों की जिंदगी की हिफाजत का संकल्प तो पूरा कर ही रही है, उसके साथ चाहे मालदीव, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, इन देशों की भी जिंदगी बचाने का काम भारत की सरकार नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कर रही है। उस कोरोना की चुनौतियों को लेकर के India is a true friend, ये कहा यूएसए ने, India is a true friend using its a pharma to help the global community. हम जो वसुधैव कुटुंबकम की बात करते थे एक लगातार कि हम पूरे विश्व को एक कुटुंब मानते हैं, पहली बार जब को एक कोरोना ने वुहान से निकल करके पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया के सामने एक चुनौती की, तो उस वसुधैव कुटुंबकम को किसी ने चरितार्थ किया तो वो भारत ने चरितार्थ किया है, हमारी सरकार ने किया है कि हम केवल भारत के लोगों की ज़िंदगी नहीं बचाएंगे बल्कि पूरी दुनिया के लोगों की चिंता करेंगे। बिल गेट फाउंडेशन पूरी दुनिया में काम करता है। उन्होंने कहा it's a great to see India's leadership in a scientific innovation and vaccine manufacturing capability as the world works to end the COVID nineteen pandemic. Bill Gates, co-chair of the Bill and Melinda Gates Foundation, आज उन्होंने तारीफ की। और यहाँ पे आप आलोचना करते हैं, और जब पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन हैं कांग्रेस के श्री आनंद शर्मा जी, जब पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की होगी उसकी रिपोर्ट आएगी, मैं उनको धन्यवाद दूंगा। तो उन्होंने कहा था Anand Sharma ji led parliamentary standing committee on home affairs presented report on management of COVID nineteen pandemic. उन्होंने एक रिपोर्ट जो प्रस्तुत किया सदन में कि management of COVID nineteen pandemic में, and appreciated appreciated the efforts of the centre for controlling the spread of the novel corona virus. तो आज कोरोना वायरस को रोकने में ये सरकार जिस तरह से सक्षम हुई है, मैं समझता हूं कि सदन में आप आलोचना कर रहे हैं और आपके उस सदन के उपनेता आज इस सरकार की तारीफ कर रहे हैं, तो कम से कम कथनी करनी में अंतर होना चाहिए। मैं आज कहता हूं कि आज इस कोरोना के बाद निश्चित तौर से एक चुनौती आई और लगातार प्रधानमंत्री जी कहते थे कि चुनौती को अवसर में बदलना होगा। आखिर उन्होंने किस संदर्भ में कहा कि चुनौती को अवसर में बदलना होगा? इसलिए उन्होंने कहा क्योंकि जिस समय चुनौती हुई, हमारी लॉकेट बहन ने बड़े विस्तार से कहा पीपी किट के बारे में, इनके 95 के बारे में, लेकिन ये सही है कि हम उस समय एक भी पीपी किट नहीं बना रहे थे। उस समय भी जब कोरोना वायरस को पीपी किट दे करके कोरोना के मरीजों को, कोविड के मरीजों को देखभाल करने के लिए डॉक्टर्स को, पैरामेडिकल को आखिर दिया जा रहा था, तो वो चाइना से पीपी किट आ रहा था और जो पीपी किट आया वो भी गुणवत्ता परक नहीं था। Indian Medical Council of Research IMCR ने कहा ये घटिया है, उसको रिजेक्ट कर दिया, चाइना की उस कंपनी को ब्लैक कर दिया। उस समय चुनौती लिया, एक तरफ कोरोना की चुनौती से जूझ रहे थे और ये संकट की हमारी निर्भरता दूसरे देशों पे है, इस निर्भरता को हमको कम करना होगा, नहीं तो हम कैसे भविष्य में इस तरह की चुनौतियों का मुकाबला करेंगे। प्रधानमंत्री ने आह्वान किया कि हम दूसरे के देशों पर निर्भरता कम करेंगे, अपने आत्मनिर्भर की तरफ बढ़ेंगे। और कोविड के उस चुनौती के बावजूद भी हम आत्मनिर्भर नहीं हुए। आज साढ़े पाँच लाख पीपी किट बना रहे हैं, दूसरे देश को भी देने का काम कर रहे हैं, तो निसंदेह वो आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ने का एक कदम था। जिस तरह से आप कहते हैं कि उस चुनौतियों को अवसर की बात, आलोचना की बात आप कर रहे हैं। मैं कहना चाहता हूं कि इस कोविड नाइन्टीन में जब प्रधानमंत्री ने कहा कि आज चाइना से बहुत सी कंपनियां आज दूसरे देश में जा रही हैं, क्यों न भारत एक मोस्ट फेवरेट डेस्टिनेशन हो और उस मोस्ट फेवरेट डेस्टिनेशन भारत को बनाना होगा कि ये अवसर है कि चाइना से वहाँ से निकली हुई कंपनियां या जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए वो ताइवान में न जाए, वो जापान में न जाए, कोरिया में न जाए या यूएसए या यूरोप में न जाए, बल्कि वो भारत में आए। इस तरीके का एक उन्होंने प्रयास किया। लगातार हमारी सरकार, हमारा विदेश मंत्रालय, पीएमओ और सब ने किया और उसका नतीजा है कि इस एक साल में जहां इस कोविड में हमने लोगों की ज़िंदगी बचाई, हमारे वैज्ञानिकों ने आज वैक्सीन निकाली, आज हम अपने यहाँ पे सबसे बड़ा वैक्सीनेशन का अभियान चला रहे हैं, दूसरे देश को दे रहे हैं। वहीं इन चुनौतियों में ये जान करके आज पूरे देश की जनता एक आश्वस्त होगी, 130 करोड़ लोगों को होगा कि इन चुनौतियों में भी नरेंद्र मोदी जी की सरकार के प्रयास से आज पूरी दुनिया में सबसे most favourite destination foreign investment, उन पूंजी निवेश का भारत एक सबसे बड़ा आकर्षण केंद्र बन गया है। तो शायद ये निश्चित तौर से देश की जनता को मोदी जी के नेतृत्व पे गर्व होगा। और मैं कहना चाहता हूँ, ये मेरी कोई अपनी रिपोर्ट नहीं है, ये रिपोर्ट है United Nations Conference on Trade and Development, और ये उसकी रिपोर्ट है कि जब ये कोविड आया तो इस यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस की उस ट्रेड डेवलपमेंट की रिपोर्ट में ग्लोबल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो एफडीआई वो 42% 2020 में 2019 के मुकाबले गिरा, और ये केवल due to economic fallout of COVID 19। Europe में, खासतौर से इंग्लैंड में, और कितना नेगेटिव फ्लो हुआ है। यूनाइटेड किंगडम में जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है इस कोविड के दौरान वो 100% लोअर हो गया, मतलब वहाँ कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आया। United States of America saw a drop of 49%, America में भी एफडीआई 49% गिर गया। Australia saw a drop of 46%, Australia में 46% की गिरावट आई। नॉर्थ अमेरिका में 46% की गिरावट आई। कनाडा में 34% की गिरावट आई। अफ्रीका में 2019 की तुलना में 18% की गिरावट आई। एशिया में 12, 12% की गिरावट आई। केवल दुनिया में चाइना में 4% एफडीआई बढ़ा है इस कोरोना के कोविड की चुनौतियों में भी। लेकिन जहां चाइना में 4% बढ़ा, यूरोप हो, यूएसए हो, जहां सब जगह निगेटिव रहा, सब जगह गिरावट आई, वहीं भारत में 13% एफडीआई की वृद्धि हुई है। ये United Nations Conference on Trade and Development का। और उस 13% की देन क्या है? India's FDI inflow 2020 is currently 57 billion dollar in rupees चार लाख सैंतीस हजार crore, which is 13% more than 2019।
तो ये इसकी चर्चा नहीं किया। अधीर रंजन जी कांग्रेस के नेता हैं, एक जिम्मेदार, और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में जितना जितना रूलिंग पार्टी का रोल होता है उतना अपोजिशन का भी होता है। शैडो गवर्नमेंट का काम करती है, उनको केवल आलोचना नहीं करना चाहिए, गवर्नमेंट की उपलब्धियों को, गवर्नमेंट की कमियों को, दोनों की बात की चर्चा करनी चाहिए कि आखिर कर रही है। और, और ये किस चीज़ में हुआ? ये हमारा मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट डिजिटल सेक्टर में हुआ, जिसपे प्रधानमंत्री जी लगातार डिजिटल सेक्टर पे जेम दे रहे हैं। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में हुआ, हार्डवेयर एंड सर्विसेज सेक्टर में हुआ, और which includes financial, banking, insurance, outsourcing, research and development, technology and testing and analysis, और इसी तरह से department of promotions of industry and international trade services. आज हमारे यहाँ भारत, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात और संतोष का विषय पूरे देश के लिए कि आज भारत फाइनेंशियल सर्विसेज का पूरे विश्व का हब बनने जा रहा है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में। तो निश्चित तौर से आज हम दुनिया में सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया के लोग भारत को एक सुरक्षित देश निवेश के लिए समझ रहे हैं, सबसे ज़्यादा लोग समझ रहे हैं कि यहाँ हमको एक अच्छा वातावरण है। और इसकी तारीफ जिस तरीके से किया, आज कहते कि क्या किया, एक तरफ चुनौतियां थीं, उसके बावजूद भी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज में हमने 42 करोड़ को उस लॉकडाउन के दौरान भी सत्तर हजार डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम से हमने ट्रांसफर किया। क्या कहा था, जिस समय कोरोना में लॉकडाउन हुआ, लोग घरों में थे, रेडी पटरी वालों को दिक्कत हुई, मजदूरों को दिक्कत हुई, पूरे दुनिया में लोग ब्रेड बटर के लिए सड़कों पे आ रहे थे, उस समय भी कहा अगर इस कोरोना की वैश्विक चुनौती में एक साल भी अगर लोगों को लॉकडाउन में रहना पड़ेगा तो भारत का कोई व्यक्ति भूखा नहीं मरने पाएगा। ये बात प्रधानमंत्री जी ने कही थी। आज मैं कहना चाहता हूँ कि उसके बावजूद भी इकतीस हजार करोड़ केवल जो डीबीटी से डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर किया प्रधानमंत्री जनधन योजनाओं में, 21 करोड़ वो महिलाओं के खातों में गया। इसी तरह से 2800 करोड़ नेशनल सेविंग में जो हमारे पेंशन में दिया गया, उसी तरह 9 करोड़ किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में 18,000 करोड़ दिया। 2 करोड़ लोगों को जिस तरीके से उनके खातों में एक एक हजार दिया गया, 5,000 करोड़। इसी तरीके से 9,700 करोड़ उज्ज्वला के बेनिफिशरीज को दिया गया। और हम आज कहना चाहते हैं, रोज जब कांग्रेस यूपी की सरकार थी तो कोलगेट की चर्चा होती थी, कभी डिफेंस डील की चर्चा होती थी, कभी ओलंपिक गेम्स की, कभी कॉमनवेल्थ गेम्स की होती थी। तो आज आप देखिए कि 1900 जिस तरीके से 40 में एचएल की स्थापना हुई थी, उस समय सेठ वालचंद हीरालाल ने किया था, हीराचंद जी ने किया था। इक्यावन में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आ गया। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जब अटल जी आए तो उन्होंने एक तेजस डिपार्टमेंट खोला। और 2004 में हमारी सरकार जब मोदी जी के नेतृत्व में आई तो एक separate division LCA Tejas division का खोला गया बेंगलोर में। और 2016 में एक first Tejas Indian air force unit number five forty five squadron बनाई गया।
आज बड़े-बड़े डील होते थे, हम बाहर से जहाज मंगाते थे। आज तो ये निश्चित तौर से इसका उल्लेख होना चाहिए कि अब हिंदुस्तान के लोग इस बात पे गर्व कर सकते हैं कि जो हम हजारों करोड़ डॉलर्स में हम देते थे और बाहर से जहाज मंगाते थे, आज वो हम आत्मनिर्भर भारत में सैंतालीस हजार करोड़ का अपने हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड से लड़ाकू जहाज खरीदने जा रहे हैं। भारत का पैसा भारत में और भारत की जहाज, ये कम बड़ी उपलब्धि है। हमारे सवाल पे डिफेंस मिनिस्टर साहब का जवाब आया था कि हम एक सौ एक, एक सौ एक हम अपनी जो रक्षा के उपकरण हैं उन उपकरणों को हम निश्चित तौर से हम अपने देश में ही बनाएंगे। इसके पहले क्यों नहीं कल्पना हो सकती? तो ये आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़े। पूरे सदन में मुझे लगता है कि राष्ट्रपति के भाषण पे, सरकार की उपलब्धियों पे कम, हम कहते हैं किसानों की चर्चा बार बार हुई। आखिर किसानों की चर्चा किस लिए बार बार हुई थी? आखिर किसान की चर्चा हो रही थी बार बार कि किसान आंदोलन हो रहा, सरकार कुछ कर नहीं रही। मैं कह रहा हूं कि जब ये किसान आंदोलन हुआ, बिल पास हुआ, यहाँ भी पाँच घंटे चर्चा हुई थी, उस सदन में भी हुई थी, मैंने भी भाग लिया था। और जब आंदोलन शुरू हुआ, तीन सवाल उठाया गया। कहा गया कि साहब ये बिल अगर रहेगा तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस समाप्त होने जा रहा है। दूसरी बात कही गई कि अगर ये बिल नहीं वापस हुआ तो इससे हमारी किसान की जो मंडियां हैं वो समाप्त हो जाएंगी। तीसरा कहा कि जो तीसरा है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का, उसमें किसानों की जमीन का स्वामित्व कॉर्पोरेट हाउसेज को हो जाएगा। इन तीन सवालों को लेकर के आंदोलन हुआ, ठीक है, ये भ्रम पैदा हुआ। उस पे जब कृषि मंत्री जी ने कहा, यहां तक कि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हमारा एमएसपी जारी रहेगा, और इस सदन में जब बजट प्रस्तुत कर रही थी निर्मला सीतारमन जी ने, तो उस समय उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जो 2005 में डॉक्टर स्वामीनाथन की रिपोर्ट प्रस्तुत हुई थी, 2004 में अटल जी ने उनके आयोग का गठन किया था, वो लगातार कांग्रेस यूपीए के सरकार में पड़ी रही। और वो स्वामीनाथन की रिपोर्ट ये थी कि किसानों की जो उपज है, जो उसकी लागत आए, उत्पादन मूल्य आए, उसको डेढ़ गुना दिया जाएगा ये किसान को। ये गारंटी तो सदन में पहली बार नरेंद्र मोदी की सरकार ने देश के किसानों को दिया है। मैं दो मिनट अपनी बात और कहना चाहता हूं। मैं सोच रहा हूं कि आखिर हमारे जिम्मेदार रहे पार्टी के लोग, उन्होंने इस पे नहीं कहा कि आज प्रधानमंत्री ने कह दिया, वित्त मंत्री ने कहा कि एमएसपी पे हम डेढ़ गुना देंगे, मंडी समितियां रहेंगी, एक हजार मंडियों को the electronic national agriculture market से जोड़ दिया, दो एक हजार मंडियां और जोड़ने जा रहे हैं।
और स्वामित्व में केवल क्रॉप का समझौता होगा। ये सारी बातें स्पष्ट हो गई। उसके बाद कहा जा रहा है कि साहब किसानों से बात नहीं हो रही, प्रधानमंत्री जी को अहंकार है। मैं पूछना चाहता हूं, बारह बार कृषि मंत्री जी ने बात किया, पीयूष गोयल जी ने बात किया कि उसमें कौन सा प्राविधान है, संशोधन करने की बात कही जा रही है। अहंकार, अधीर जी, अहंकार किसको कहते हैं? अगर अहंकार होता तो आज प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में देश के 10 करोड़ किसानों को जिस तरीके से पहली बार छह हजार रुपया प्रति किसान परिवार को लगातार दिया जा रहा है, गांव के छोटे छोटे जिस तरह से छियासी परसेंट लघु सीमांत कृषक हैं जिनके पास बीज खाद का पैसा नहीं है, आज उनको पहली बार स्वावलंबी बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी की सरकार कर रही है। मैं एक बात कहना चाहता हूं अपनी बात कह के कि आज अहंकार वो भूल गए कि जब सरकार में थे, प्रधानमंत्री कैबिनेट से विधेयक पारित करें, चुनी हुई सरकार थी और उस विधेयक को उनके नेता राहुल गांधी फाड़ देते थे, पूरे देश के लोगों को शर्मसार करते थे कि पूरे कि अपनी सरकार के कानून पारित किए हुए उस विधेयक को फाड़ने का काम कर रहे हैं। शायद वो अहंकार था, उसको उनको नहीं कहना। उन्होंने अंबेडकर की बात कही, उन्होंने कहा नेहरू जी से, नेहरू जी से, गांधी जी से उन्होंने बनाया उनको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का और उनकी योग्यता पे। अरे पूरे देश की उस आज़ादी की लड़ाई में योग्य थे अंबेडकर जी बने। और मैं कहता हूं अगर अंबेडकर जी को सम्मान, अंबेडकर जी को सम्मान देने की बात थी तो फिर अंबेडकर जी को ये कांग्रेस को जवाब देना पड़ेगा कि अगर उनके सम्मान दिया था तो नेहरू जी की, नेहरू जी की सरकार से सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन में इस्तीफा क्यों दिया अंबेडकर जी ने? ये देश की जनता, देश की जनता इसका जवाब चाहेगी, देश की जनता जवाब चाहेगी, देश की जनता इसका भी जवाब चाहेगी अधिष्ठाता महोदय, क्योंकि बात उन्होंने कही है कि आज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिसको पूरा विश्व पूछता है, जिस तरह से प्रधानमंत्री जी का मैं मुख्यमंत्री था तो मैं उस संविधान को सर पे लेकर के उस गुजरात की सड़कों पे चलता था, उसी संविधान ने भारत के हमको या किसी को हम संसद सदस्य के रूप में या सरकार में या प्रतिपक्ष में आप बैठे हुए उस संविधान की बात करें और आज उस योग्य व्यक्ति को कितने लोग अनअपोज कितनी बार जीत के आए। जब अंबेडकर जी चुनाव लड़े तो दो दो बार अंबेडकर जी पार्लियामेंट न पहुंच सके, इसको रोकने का काम अगर किया है तो कांग्रेस पार्टी ने किया है, इसका भी जवाब दीजिएगा। You must try to listen Mister Suresh and you must respond, either your leader should respond what I have said. I think so try to understand कि twice twice Ambedkar ji was blocked, you have fielded, you had fielded candidate against him, or you are the responsible who has ensured to defeat Ambedkar ji. देश माफ करेगा आपको, देश माफ करेगा आप, आपने अंबेडकर जी को चुनाव हरवाया, जिस देश को संविधान दिया हो। आप, आप बात करते हैं, आप, आप I am not yielding, I am not yielding, why you are standing, I am not yielding. मैं एक बात और कह देना चाहता हूं, नहीं नहीं, I am not yielding. आप, आप वकालत कर रहे हैं, आप वकालत कर रहे हैं, आप चलिए, मैंने
Suresh ji, please be seated. Suresh ji, please be seated.
अधिष्ठाता महोदय, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आज, आज नहीं नहीं, सदन में जो चर्चा हुई उसकी बात मैं कर, मैं खत्म कर रहा हूं, बस दो मिनट दूंगा, खत्म कर रहा हूं, बस एक मिनट, अच्छा एक मिनट, एक मिनट, मैं एक मिनट कह के बस मैं कहना चाहता हूं, जो सदन में चर्चा हुई देश को गुमराह नहीं करना चाहिए।
Nothing to go on record. Suresh ji, please be seated. Nothing to go on record. Jagdambika ji, नहीं, दो मिनट नहीं, खत्म कीजिए, खत्म कीजिए।
आज देश को, देश को चर्चा किया गया कि आज, आज नहीं, Greta, grey, grey, Greta Thunberg की चर्चा हुई या रिहाना की चर्चा हुई, आज, आज वो उनकी वकालत कर रहे हैं, देश उनके पीछे पड़ गया।
I, I, he's just,
आज उस किसान फार्मर्स की नीति पे अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि आज उन्होंने कहा कि Indian farm reforms would increase market effectively and will attract private sector investment. International Monetary Fund Communication Director Gerry Rice said, we believe, we believe the farm bill do have the potential to represent a significant step forward for agriculture reforms in India.
Manish Tiwari ji,
The measures will enable farmers to directly contact with the sellers, allow farmers to retain a greater share of the surplus by reducing the role of, role of middleman, enhance efficiency and support rural growth.
Jagdambika ji,
और उसके बाद जो बाइडन तारीफ करे, आईएमएफ तारीफ करे, पूरी दुनिया तारीफ करे, और टूल किट में, टूल किट क्या है बताना पड़ेगा, टूल किट क्या है इनको, कांग्रेस के नेता को, जिसमें स्टेप बाय स्टेप भारत के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा की बात कर रहे हो। आज जब भारत की दुनिया में इमेज बढ़ रही हो, मैं एक बात अधिष्ठाता महोदय कह के अपनी बात खत्म करूं, पूरी दुनिया में अगर भारत की इमेज बढ़ रही हो, पूरी दुनिया के स्टेट्समैन तारीफ कर रहे हो, उस समय चाहे ग्रेटा थनबर्ग हो, चाहे रिहाना हो, अगर वो टूल किट बना करके और भारत की छवि को दुनिया में प्रोपेगेंडा करके खराब करना चाहेंगे, तो अगर ये भारतीय हैं तो इनको भारत के साथ खड़ा होना होगा, राष्ट्रभक्त अगर हैं, अन्यथा उनकी बात कर रहे हैं।
या बोलना था, आपने मिया खलीफा का नाम क्यों नहीं लिया?
आखिर, आखिर आप देखिए लता मंगेशकर, अरे अधिष्ठाता महोदय, मैं बहुत जिम्मेदारी की बात कह रहा हूं कि आप सुनिए इनको जब नहीं नहीं, मैं, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आज विदेश।
तिवारी जी, मनीष तिवारी जी प्लीज, मनीष तिवारी जी का माइक ऑन कीजिए प्लीज।